Hello everyone, this is KD Sharma and you are watching your YouTube channel the RS CAMPUS, जहां पर आज हम Noun and the case की क्लास ट्वेल्थ करने जा रहे हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए, क्योंकि English grammar से रिलेटेड आपको यहाँ पर बैक टू बैक क्लासेस मिलती रहती है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो आज की क्लास में Noun and the case में हम रूल नंबर पढ़ रहे हैं 21, जिसमें क्या बताया जा रहा है, किसी एडजेक्टिव के पहले द का यूज हो, किसी एडजेक्टिव से पहले द आ जाए, ठीक है, तो उसके साथ अपस्ट्रफी एस का यूज नहीं किया जाएगा। पहली बात तो यूज किसका करेंगे, ऑफ का यूज किया जाएगा। किसका यूज किया जाएगा, ऑफ का यूज किया जाएगा। कैसे किया जाएगा, एग्जाम्पल से देखते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है द और फिर ब्लाइंड्स, ठीक है, और ब्लाइंड क्या है, एक एडजेक्टिव है। क्या है, एडजेक्टिव है, तो इसके साथ अपस्ट्रफी एस आ गया, इसका मतलब ये गलत हो गया। सही कैसे करेंगे, ऑनेस्टी को इधर ले आओ, द लगा दो, the honesty of the blind, of वाला फ्रेज लगाकर इसे क्या कर देंगे, सही कर देंगे। इसी प्रकार द सिक्स, सिख के साथ अपस्ट्रफी एस आ गया तो ये गलत हो गया, तो सही कैसे करेंगे, the patience of the sick, ये अपना सही हो जाएगा। इसी प्रकार the deep's voice is bold, ये गलत हो गया क्योंकि डीप के साथ अपस्ट्रफी एस आया है, तो सही कैसे करेंगे, the voice of the deaf is bold, ये अपना सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला देखिए, the riches health is weak, ये गलत हो गया, रिच के साथ क्या आ गया, अपस्ट्रफी एस आ गया, तो सही कैसे करेंगे, the health of the rich is weak, ये अपना सही हो जाएगा। Is it clear? तो चलिए बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना रूल है रूल नंबर 22। इसमें क्या बताया जा रहा है, यदि किसी Noun का यूज सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होता है तो इसके साथ जनरली अपस्ट्रफी एस का यूज नहीं किया जाता है, लेकिन किया भी जाता है। कैसे किया जाता है अभी आगे बात करेंगे, पहले इसके बारे में देखते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है Keats is a romantic poet, तो यहाँ पर देखो कीट्स की है ए रोमांटिक पोइट, एक रोमांटिक पोइट एक कवि है, तो इस प्रकार ये सेंस के अकॉर्डिंग भी गलत है। और यहाँ पर ये देखो एस के बाद में अपस्ट्रफी एस नहीं आता, इस प्रकार भी ये गलत है। इसी प्रकार अगला देखिए Keats is a romantic poet, फिर यहाँ पोजेशन का यूज कर दिया, अपस्ट्रफी का यूज कर दिया, तो ये गलत हो गया। तो इसको सही कैसे करेंगे, तो देखो Keats is a romantic poet, Keats क्या है, एक रोमांटिक पोइट है, कवि है, ठीक है। इसी प्रकार देखो अगला example, Ram's is my best friend, राम की बात हो रही है, जो राम है वही बेस्ट फ्रेंड है मेरा, ठीक है। तो यहाँ पर राम से राम का की के इस प्रकार का ये सेंस आ रहा है, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, तो कर दो सही, Ram is my best friend, Ram मेरा सबसे अच्छा मित्र है, इस प्रकार ये सही हो जाएगा। अब बात करते हैं कि अपस्ट्रफी एस का यूज कब किया जाता है, ठीक है। तो देखिए Noun अगर सब्जेक्टिव केस में हो तो उसके साथ अपस्ट्रफी एस कब लगाते हैं, तो इसका अर्थ होता है Noun अपस्ट्रफी एस का मतलब क्या होता है, Noun अपस्ट्रफी एस में एक और Noun छिपा हुआ रहता है। कैसे, देखो सेंटेंस देखो, ये आपको गलत लग रहे होंगे। कैसे, देखो Sudhir is a new car, Sudhir एक नई कार है क्या, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो इसे सही कैसे करेंगे, फर्स्ट टाइप इस रूल के अकॉर्डिंग इसे सही करेंगे, सुधीर, सुधीर कर देंगे, मतलब सुधीर की car is a new car, Sudhir की कार है वो एक नई कार है, तो ये अपना क्या हो जाएगा, सही है। लेकिन हम पोजीशन का शो करने के लिए जनरली किसका यूज करते हैं, Sudhir has a new car, Sudhir के पास एक नई कार है। इस प्रकार से भी हम इस बात को कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार देखो Mohan is a beautiful house, Mohan एक सुंदर घर है, तो ये सेंस के अकॉर्डिंग भी गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, मोहन अपस्ट्रफी एस, मोहन का घर is a beautiful house, Mohan का घर क्या है, एक सुंदर घर है। इस प्रकार ये अपना सही हो जाएगा। और कैसे बना सकते हैं, और बना सकते हैं Mohan has a beautiful house, इस प्रकार भी इसको बना सकते हैं, क्योंकि हैज, have और हेड का यूज भी पोजीशन दिखाने के लिए किया जाता है। Is it clear? I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। चलिए इसी से रिलेटेड एक और कंसेप्ट है, उसके बारे में भी बात करते हैं। अगला पॉइंट देखिए, Noun के साथ अपस्ट्रफी एस कब यूज होता है और वो भी सब्जेक्टिव केस में होने पर। तो name of the owners of some business, किसी बिजनेस का कोई ओनर हो और सम वेल नोन शॉप्स या कोई जानी मानी फेमस हस्ती हो, तो उसको डिनोट करने के लिए पजेसिव के रूप में Noun के साथ अपस्ट्रफी एस का यूज किया जाता है। उसके बिजनेस के बारे में बताने के लिए, उसकी शॉप के बारे में बताने के लिए। किस प्रकार, देखिए अनिल अंबानी, अनिल अंबानी एक जाना माना नाम है, is gradually increasing, तो ये गलत हो गया कि वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो अनिल अंबानी नहीं बढ़ रहा है, उसका जो बिजनेस है वो बढ़ रहा है। तो कैसे लिखेंगे, अनिल अंबानीज, इसका मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर कि अनिल अंबानी का business is gradually increasing. Anil Ambani का जो बिजनेस है वो धीरे धीरे ग्रोथ कर रहा है, आगे बढ़ रहा है। तो इस प्रकार अपना ये सही हो जाएगा। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। यहाँ इतना ही बताया जा रहा है, किसी ओनर का कोई बिजनेस हो या कोई बहुत ही जाना माना अच्छा खासा इंसान हो, फेमस हो, और उसके शॉप के बारे में या उसकी बिजनेस के बारे में बात हो तो उसके नाम के साथ अपस्ट्रफी एस लगाकर उसके बारे में हम बता सकते हैं। ठीक है, अगली बात, ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं, एक बार फिर से पढ़ते हैं। जैसे कि दो लगातार Noun के साथ ना तो अपस्ट्रफी का यूज होगा और ना ही अपस्ट्रफी का एस यूज करके उसे पजेसिव बना पाएंगे। Noun आ रहा है, अपस्ट्रफी एस आ रहा है, फिर Noun आ रहा है, फिर अपस्ट्रफी एस आ रहा है, तो ये गलत हो जाता है। तो देखो ऐसी सिचुएशन में क्या यूज करना है, किस प्रकार यूज करना है, एग्जाम्पल से देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ये Noun आ गया विनोद, ठीक है, इसके साथ में अपस्ट्रफी एस आ गया। वाइफ, फिर से Noun आ गया, इसके साथ में अपस्ट्रफी एस आ गया, और इधर फिर से Noun आ रहा है, ठीक है। मतलब दो Noun, दो लगातार Noun आ रहे हैं और अपस्ट्रफी एस से जोड़े जा रहे हैं, इसका मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, तो देखो जो अंतिम Noun है ना उसको द लगाकर सबसे शुरू में लिख दो, the parents of Vinod's wife, Vinod की वाइफ के माता पिता, इस प्रकार इसका सेंस हो जाएगा। अगला एग्जाम्पल देखिए, मीनूज हस्बैंड्स लाइफ, दो Noun आ रहे हैं, दोनों के साथ अपस्ट्रफी एस का यूज हो रहा है, इसका मतलब ये गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, अंतिम Noun है उसको शुरू में ले आओ और उससे पहले क्या लगाना है, द लगा दो। तो the life of Meenu's husband, Meenu का जो हस्बैंड है उसका लाइफ या उसकी जीवन, उसका जीवन जो भी है। Is it clear? I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। चलिए बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। तो अब बात करते हैं रूल नंबर 24। इसमें सीधी सी बात क्या है कि कुछ फिक्स फ्रेज हैं जिनमें अपस्ट्रफी और अपस्ट्रफी एस का यूज नहीं किया जाता है। जैसे देखिए कुछ ऐसे शब्द समूह या फ्रेज हैं जो कंपाउंड Noun की तरह कार्य करते हैं, लेकिन उनमें ना तो अपस्ट्रफी लगता है और ना ही अपस्ट्रफी एस का यूज करते हैं। देखिए किस प्रकार, जैसे यहाँ लिखा हुआ है the primes minister, तो यहाँ पर गलत क्या हो गया, प्राइम मिनिस्टर एक फिक्स फ्रेज जो प्राइम मिनिस्टर ही लिखा जाता है, तो यहाँ से इस एस को हटा दो, the prime minister is going to address the people of India, तो इस एस को हटा देंगे तो अपना ये सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला देखिए, the Gandhi Maidan is a public palace, public palace एक अपने आप में फिक्स फ्रेज है, तो यहाँ से अपस्ट्रफी एस को हटा दो, ये अपना सही हो जाएगा। अगर अपस्ट्रफी एस लगाते हैं तो क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। इसी प्रकार अगला देखिए, द गवर्नमेंट्स ऑफ राजस्थान, यहाँ देखो गवर्नमेंट ऑफ होता ही है, फिक्स फ्रेज है, तो यहाँ पर अपस्ट्रफी एस आ रहा है तो गलत हो गया। और ऑफ भी क्या करता है, रिलेशन या पोजीशन बताता है, तो इस प्रकार से भी ये गलत हो गया। तो क्या लिखेंगे, the government of Rajasthan, the government of Rajasthan, इस प्रकार से ये अपना सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी कि कुछ फिक्स फ्रेज होते हैं जिनके साथ ना तो अपस्ट्रफी का यूज होता है और ना ही अपस्ट्रफी एस का यूज किया जाता है। Is it clear? तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना रूल है रूल नंबर 25। इसमें देखो क्या बताया जा रहा है, यदि किसी Noun के प्रीपोजिशनल फ्रेज का यूज हो, यदि किसी Noun के साथ प्रीपोजिशनल फ्रेज का यूज हो, मतलब प्रीपोजिशन के साथ जुड़ा हुआ हो कोई सेंटेंस हो, तो उस Noun के साथ अपस्ट्रफी और अपस्ट्रफी एस का यूज नहीं होगा। ठीक है, तो यूज किसका करेंगे, ऑफ का यूज किया जाता है। कैसे किया जाता है, सेंटेंस से समझते हैं। जैसे देखिए एग्जाम्पल फर्स्ट है अपना, I have seen the man's car with a gun. यहाँ पर देखो विद ए गन किससे जुड़ा हुआ है, प्रीपोजिशन से जुड़ा हुआ है। ये विद अपना क्या है, प्रीपोजिशन है। विद ए गन एक फ्रेज हो गया, तो इससे पहले ये Noun है ना मेंस कार, ये अपना गलत हो गया। क्या हो गया, गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, आई हैव सीन यहाँ तक तो ठीक है, इस प्रीपोजिशन से पहले जो शब्द आ रहा है ना उसे लिखेंगे द कार. ऑफ वाला फ्रेज लगाएंगे तो सबसे पहले द लिखेंगे, फिर जो Noun है वो लिखेंगे the car of the man, फिर ये इधर वाला लिख देंगे जैसा लिखा हुआ है, फिर आगे विद ए गन, ये अपना सही हो गया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा इसमें क्या बताया जा रहा है। कोई Noun किसी प्रीपोजिशन से जुड़ा हुआ हो तो वहाँ पर अपस्ट्रफी एस का यूज नहीं किया जाता है। और देखते हैं और भी अच्छे से समझते हैं। He understand the meaning of the woman's smile with a black jeans. ये देखो एक फ्रेज मिल गया, प्रीपोजिशनल फ्रेज मिल गया यहाँ पर, तो इसका मतलब यहाँ पर जो वुमेन्स स्माइल है ये अपना गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, तो लिखेंगे द मीनिंग ऑफ, ये तो इधर वाला आ गया, अब चलो इसे चेंज करते हैं, द लिखेंगे फिर स्माइल को इधर ले आएंगे क्योंकि इससे पहले क्या है, स्माइल है, तो the smile of the woman, फिर इधर वाला लिख देंगे विद ए ब्लैक जींस, आगे इस प्रकार ये अपना कंप्लीट हो जाएगा, तो ये सही हो जाएगा। और देखो अगला, the boy ran about a man's directions, ठीक है, विद ए विसल। ये देखो प्रीपोजिशनल फ्रेज मिल गया आपको, ठीक है। तो इससे पहले क्या लिखा हुआ है, डायरेक्शन। तो देखो इसमें थोड़ी सी सीखने की बात है भाई, द बॉय रेन अबाउट, यहाँ तक तो ये सेम आ गया। अब देखो डायरेक्शंस लिखना है अपन को, तो देखो डायरेक्शन अपने साथ हमेशा इन प्रीपोजिशन लेता है, ये फिक्स है। क्या है, फिक्स है कि डायरेक्शन के साथ इन प्रीपोजिशंस का यूज होगा। तो इनके बाद में द अपन लगाएंगे, क्योंकि ऑफ वाला फ्रेज यूज कर रहे हैं, इनको चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, द आ जाएगा। इन द डायरेक्शंस ऑफ वाला फ्रेज लगा देंगे, फिर ए मैन लिखा हुआ है तो ए मैन लिख देंगे, फिर अपना जो फ्रेज है उसको लिख देंगे, तो ये अपना सही हो जाएगा। Is it clear? I hope आपको ये कंसेप्ट बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना रूल है रूल नंबर 26। इसमें क्या बताया जा रहा है, यदि किसी Noun के बाद रिलेटिव प्रोनाउन या एडवर्ब, रिलेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं, किस प्रकार इनका यूज किया जाता है, आगे आने वाली क्लास में जो प्रोनाउन वाला चैप्टर होगा उसमें इसके बारे में कंप्लीट डिटेल से पढ़ेंगे। अभी इतना ही जान लो कि जो डब्ल्यू एच वर्ड या दो सेंटेंस को जोड़ने वाले शब्द होते हैं वो अपने रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं, ठीक है। दो सेंटेंस के बीच में संबंध बताने वाले शब्द। एडवर्ब किसी वर्ब की अतिरिक्त जानकारी देने वाले शब्द अपनी एडवर्ब कहलाता है, ठीक है। आगे इनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, अभी तो इस बात पे फोकस करो कि क्या कहा जा रहा है। यदि किसी Noun के बाद रिलेटिव प्रोनाउन या एडवर्ब का यूज हो तो रिलेटिव प्रोनाउन और एडवर्ब से पहले आने वाले Noun के साथ, Noun के साथ किसका यूज होगा, ऑफ का यूज किया जाता है, न कि अपॉस्ट्रोफी एस का, ठीक है। किसका यूज करेंगे, ऑफ वाले फ्रेज का। तो देखिए और भी अच्छे से समझते हैं एग्जाम्पल के माध्यम से। जैसे यहाँ लिखा हुआ है I took a couple's advice, यहाँ ध्यान देना भाई, वूम ये अपना रिलेटिव प्रोनाउन है। क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। तो इससे पहले जो Noun है, ठीक है, जो Noun है तो यहाँ पर ये अपॉस्ट्रोफी एस का यूज हो गया, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो सही कैसे करेंगे, तो ध्यान देना, वूम से पहले आने वाले Noun के साथ किसका यूज करेंगे, ऑफ का। तो क्या लिखेंगे, द एडवाइस ऑफ। क्या लगाएंगे, एडवाइस लिखने से पहले ऑफ का यूज कर रहे हैं ना यहाँ पर, तो द लगा देंगे। तो द एडवाइस ऑफ, फिर क्या लिखा हुआ है, ए कपल, तो ए कपल लिख देंगे, ये अपना सही हो जाएगा। मतलब इसकी जगह क्या लिखना है अपन को, the advice of a couple, ये अपना सही हो गया। इसी प्रकार अगला देखिए, he has read Shakespeare's plays, who, यहाँ ये अपना क्या आ गया, रिलेटिव प्रोनाउन आ गया। तो इससे पहले आने वाले Noun के साथ किसका यूज होता है, ऑफ का। तो देखो द लिखेंगे, फिर यहाँ से इस Noun को उठाएंगे प्लेज, जिसका मतलब क्या होता है, नाटक, ठीक है, the pledge, फिर ऑफ लगा देंगे और फिर इधर क्या लिखा हुआ है, शेक्सपियर, तो ये शेक्सपियर लिख देंगे। तो इस प्रकार ये अपना सही हो जाएगा। मतलब किसकी जगह, शेक्सपियर्स प्लेज की जगह क्या लिखा जाएगा, the pledge of Shakespeare. इस प्रकार ये अपना सही हो जाएगा। Is it clear? चलिए बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना रोल नंबर है 27। इसमें देखो क्या बताया जा रहा है, यदि किसी Noun के बाद Noun इन अपोजिशन का यूज हो तो Noun इन अपोजिशन में आने वाले Noun के साथ अपॉस्ट्रोफी एस का यूज किया जाता है। Raj married his friend Munna's, तो जो फ्रेंड है वो मुन्ना है, तो मतलब Noun इन अपोजिशन में कौन है, मुन्ना। तो यहाँ पर फ्रेंड के साथ अपॉस्ट्रोफी एस नहीं आएगा, ठीक है, मुन्ना के साथ अपॉस्ट्रोफी एस का यूज होगा। अगर यहाँ पर अपॉस्ट्रोफी एस लगाते हैं तो गलत हो जाएगा। इसी प्रकार अगला देखिए, वेदिका लव्स राहुल, तो राहुल कौन है, हर ब्रदर्स फ्रेंड। तो यहाँ पर जो ब्रदर्स है ये Noun इन अपोजिशन में है, तो यहाँ पर अपॉस्ट्रोफी एस का यूज होगा। Is it clear? अगला अपना कंसेप्ट है और रूल नंबर है 28। कभी कभी किसी व्यक्ति के नाम के साथ अपॉस्ट्रोफी एस का यूज करने से उस व्यक्ति के घर का बोध होता है कि उस व्यक्ति के घर पे थे, इस प्रकार बताया जाता है। जैसे we had lunch at Krishna, हमने कृष्णा पर लंच किया, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, कृष्णाज कर दें, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, we had lunch at Krishna's. तो इसका सेंस क्या आ रहा है यहाँ पर, ये जो शब्द है कृष्णाज, इसका सेंस क्या बनेगा, कृष्णाज हाउस, कृष्णाज हाउस या होम, इस प्रकार का इसका सेंस आता है। तो हमने कृष्णा के घर पे लंच किया, इस प्रकार ये अपना सही हो जाएगा। और देखिए सी मेट मी, वह मुझसे मिली, एट अनामिका, अनामिका पर थोड़ी मिली, तो यहाँ पर अपॉस्ट्रोफी एस लगा देंगे तो इसका मतलब हो जाएगा अनामिका के घर पर, वह मुझसे अनामिका के घर पर मिली। इस प्रकार ये अपना कंसेप्ट है। Is it clear? I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अगला अपना रूल है रूल नंबर 29। कलेक्टिव Noun के साथ अपॉस्ट्रोफी एस और ऑफ दोनों का यूज करके उसका पजेसिव बना सकते हैं। कैसे? जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है द क्राउड्स रिएक्शन, ये भी सही है, इसे इस प्रकार भी बना सकते हैं the reaction of the crowd, दोनों प्रकार से सही होगा। दूसरा एग्जाम्पल देखिए द गवर्नमेंट्स डिसीजन, तो ये भी सही है, कलेक्टिव Noun के साथ अपॉस्ट्रोफी एस का यूज कर सकते हैं। इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं the decision of the government, दोनों प्रकार से बनाया जा सकता है कलेक्टिव Noun हो तो उसका पोजीशन दिखाने के लिए। अगला रूल नंबर 30 देखिए, एनिमल तथा बर्ड्स के साथ अपस्ट्रफी एस का यूज करके पजेसिव बनाया जाता है, लेकिन और भी बात है अभी करेंगे। ये सभी क्या है? A cat's tail, a horse's head, a bird's feathers. तो ये सभी क्या है? सिंगुलर Noun के रूप में है। किसके रूप में है? सिंगुलर Noun के रूप में है। तो इनके साथ किसका यूज होगा? अपस्ट्रफी एस का यूज होगा, ठीक है। लेकिन अगर इनके प्लूरल की बात हो, जैसे डॉग्स, कैनल, तो यहाँ पर फिर किसका यूज करेंगे? अपस्ट्रफी का यूज करेंगे। बर्ड्स नेस्ट, तो यहाँ पर क्या करेंगे? अपस्ट्रफी, क्योंकि एस आने के बाद फिर से एस नहीं लगा सकते हैं। तो इस प्रकार ये प्लूरल Noun के रूप में आएंगे, ठीक है। जो भी पक्षियों के नाम है या एनिमल्स के नाम है उनके साथ अपस्ट्रफी एस का यूज किया जाता है, और अगर प्लूरल में हो तो अपस्ट्रफी का यूज किया जाता है। Is it clear? I hope आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। लगभग सभी कंसेप्ट आपके समझ में आ गए होंगे, लेकिन फिर भी इन कंसेप्ट से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। Is it clear? तो इस प्रकार से अपनी क्लास कंप्लीट होती है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ कुछ नया लेकर। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।